असलाम लेकुम, आज मैं आपको आलू के पराठे की रेसिपी बताने वाली हूँ, आलू के पराठे को टेस्टी बनाने के लिए उसके आलू के मिक्स्चर को टेस्टी बनाना होता है, तभी पराठा टेस्टी बनता है, और ये बहुत ही आसान है, तो चलिए मज़दार सी तो आप भी ग्रेट कर ले उसके बाद में डाल रहे हूं तीन ग्रीन चिली और एक इंच अद्रक का टुकरा बारी कटा हुआ और यहां पर मैं पिंक सॉल्ट यूज़ कर रहे हूं आपके पास नहीं है तो आप नॉर्मल सा सॉल्ट यूज़ कर सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से आप सॉल्ट डाल दे और मैं वन टीज़पून चिली फ्लेक्स डाल रहे हूं यह ऑप्शनल है और वन टीज़पून कोरियंडर पाउडर अगर आप कोरियंडर कुट के डालेंगे धनिया को तो ज्यादा फ्लेवर आता है तो कुटा हुआ धनिया डाले मेरे पास यह अवेलेबल था तो मैंने यही डाल दिया और उसके बाद हम डाल रहे है एवरेस्ट का एक टीज़पून चाट मसाला और और फ्रेश कोरियंडर लिव्स मैं दो मुट्टी भरके डाल रही हूं उसके बाद इसे हलके हाथों से मिक्स करें और तो इसमें डालें गे रेट चिली पौडर वन टीज़पून स्पाइस अपने हिसाब से एज़िस्ट कर सकते हैं ज्यादा तीका चाहिए तो अबज़्ादा डाल सकते हैं और यहां हमारा पटेटोमिक्स्चर रेडि हैं और य और मैंने पेड़ा ले लिया है नॉर्मल रोटी जो बनाते हैं उसे थोड़ा सा बड़ा है क्योंकि मुझे आलू के पराटे थोड़े साइज के अच्छे लगते हैं तो इस तरह से राउंड कर लेंगे करा से और उसके बाद हम इसको कटोरी बना लेंगे काटोरी शिप बनाने के बाद इसमें अलू फील करेंगे और आप इस तरह से अलू डाले के हम थोड़ा वह को दबाएंगे । जेटे के साथ और उसके बाद से कंई लू इसको आटे सब करते हैं तो इस तरह से धीरे कहले हैं तो एक यह आदर यह सकर किद्शा अब बहुत स्मूदली सील करना है हमें देखिए इस तरह से और उसके बाद हलके हाथ से टैप कर देंगे और उसके बाद जैसे नॉर्मल हम लोग रोटी बेलते हैं वैसी बेल लेंगे बस इसमें हलके हाथ से रोटी बेलना है वरना जाधा प्रेशर लगाए तो आलू बहार आ सकता है और वैसे थोड़ा अलू बहार आ भी गया दिख भी गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि अलू अगर दिख गया तो अगर आपका पराठा फट भी जाता है तो जो तो मैं पहले पूरे सारे पराठे बेल लेती हूं उसके बाद मैं लाइन से पुरा सेख लेती हूं मुझे ऐसे इजी लगता है करने में तो देखिए मैंने बड़े-बड़े साइस के यहां पर रोटी बेले है और यह तावा गरम हो गया है रोटी डालने के बाद हम दस सेक पुरी तरह से पका के घी लगाएंगे तो पराठा कडा हो सकता है. इसलिए मैं half-kooks पराठे में घी लगा के फिर उसे पका लेती हूं. इस तरह से लगा के फिर पलट देंगे. और इस तरफ भी थुड़ा घी लगा लेंगे. इसे दबा दबा कर, हमें सेखना है, अगर आप दबा कर, सिखेंगे तो रोटी अच्छे से पकेगा, कॉर्नर को हमेशा याद रखे, कॉर्नर ना भूले, दबा दबा कर, सेख ले, चारो और, और देखिये, हमारा अलू का पराटा कितना टेस्टी लग रहा है देखकर, Allah हाफीज